दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दगा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी केवल आपके लिए फाइदेमंद बिजनस है हमेशा किताबे बिकती हैं आपके घर में जितने भी बच्चे होंगे जो भी पढ़ने वाले लोग होंगे आपका भाई हो आपकी बहन हो आपके घर में आपके बच्चे हों वो सभी किताबे जो हैं रिजिस्टर और किताबे हमेशा खरीदते होंगे 40-50 रुपर काई एक रिजिस्टर आता है आज के टाइम पे तो ये बहुत ही फायदेमंद बिजनस है इसके बारे मैं अज सारी जानकरी आपको देने जा रहा हूँ तो सबसे पहले मैं आपको बताओंगा कि रिजिस्टर बनते कैसे हैं रिजिस्टर कापियां कैसे बनती हैं कौन-कौन सी मशीन चाहिए उसके बाद मैं बताओंगा उन मशीनों के rate क्या है कितने की मशीन है और उसके बाद मैं आपको phone number दूँगा सारा खर्चा बता के मैं आपको phone number दूँगा उनका जो ये machines और ये raw material जितना भी आता है रिजिस्टर कोपियां बनाने के लिए ये सब आपको provide कराएंगे उन सभी के phone number भी मैं आपको दूँगा देखिए notebooks ये खिताबे बनाने के लिए सबसे पहले आपको raw material खरीदना पड़ता है raw material की जो कीमत है वो मैं आपको बता देता हूँ ये आपको जिससे आप machine लेंगे वो ही आपको सारा raw material प्रोवाइड करा देगा अब इसके बाद मैं शुरू करते हैं किस तरीके से notebook बनती है कौन कौन सी machine चाहिए देखिए notebook बनाने के लिए आपको सबसे पहले जो है white paper को गत्ते के अंदर डालना है जिस तरीके से आप देख सकते हैं किस तरीके से इसने गत्ते के अंदर white paper को बिल्कुल ऐकसार तरीके से डाल दिया कि पहले ये रो मैटेरियल में पहले से ही आएगा सब कुछ बहुत ही आसान काम है यyorsun डालने के बाद में जिस तरह से आप देख सकते हैं इसमें पिन लगाई जाती है ये मशीन है इसका इस्तेमाल किया जाता है और ये पिन लगाने के लिए मशीन का इस्तेमाल होता है ये मशीन कहीं तरह की आती हैं कुछ सस्ती आती हैं कुछ महेंगी आती हैं वो उसी हिसाब से काम करती है जैसे उनका rate होता है जैसे उनका size होता है अब आप देख सकते हैं इसमें pin लग चुकी है है जैसे हैं जो चुकी है झाल। झालाए झाल। प्रखोज प्रवार नंड को अपर्ण माज अच्प में अच अचा दो सब्सक्राइब झाल नंग को जाओ के प्रवा गचिति अच्प हो जए को जाओ लग जर लगा झाल कर दोग हो जाओ कि देनक का लुटा कर दो क्वध्स का अच्पटाल कर दो दो रो कर दो कर दो इसे क्या होता है इसे जो है चकोर किया जाता है नीचे से इकसार किया जाता है बिल्कुल जो नीचे की इस तरफ आप देख पाएंगे यहां पे बिल्कुल इकसार कर दिया जाता है प्लेन तो इस वशीन का इस्तेमाल होता है जिसमें नीचे रोलर होते हैं इससे इकसार किया अब आप देख सकते हैं ये बिलकुल एकसार हो चुकी है नीचे से सारी नोटबुक को गठा डाला गया इसके अंदर तो यहां पर देखे बिलकुल एकसार हो चुकी है कर देखे बिलकुल एकसार हो चुकी है कर देखे बिलकुल एकसार हो चुकी है है कर दो जगे बिलकुल एकसार हो चींड़फ फसलिए कर दो Y आपता है अब आती ये बात यहां पे आप देख सकते हैं ये दूसरी वही machine है उसकी जो पिछली side है ये बड़ी machine है पूरी की पूरी एक तो इसकी जो पिछली side है उस पे अब इसे ले जाया जएगा सारी किताबों को और यहां पर इन किताबों की cutting होगी जो raw material था वो तो जुका तो आ गया हमने सिर्फ इसमें pin लगाया है कागरे डाला है और अपना इसकी cutting कर देंगे हम और हमारा register बनके तैयार हो जाएगा तो देखते रहे यह इस video को तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से बिल्कुल एकसार तरीके से रख लिया है अब यह इन्हें इस machine के अंदर डालेंगे और उपर एक blade होगा बहुत ही जादा तेज ब्लेड होता है वो जो एक बार में से काट देगा सारी की सारी किताबों को तो यहाँ पर देखिए किस तरीके से इन्हें निकाल के रख रहे हैं अभी अब देखिए अब इस तरीके से इन्हें रखा गया बिल्कुल एकसार करके यह इन्होंने यह देखिए यह blade चल गया यह आप देख सकते हैं पूरा बारी blade होता है थाकि एकसार एक बार में काटते हैं और हमारी किताब भी जो है कटके तयार हो चुकी है आप देख सकते हैं ये काम हमारा हो गया complete हमारा register जो है बिलकुल बनके तयार हो चुका है अब हमें कुछ नहीं चाहिए, डारेक्ट हमें इसे बेचना है और कुछ नहीं करना रेजिस्टर बिल्कुल बनके तयार हो चुका है तो अब इसे थोड़ा सा ये इकसार करेगा, जो फाल्तु की जगा जहां भी होगी उसे ये सही से ब्लेड से कट कर देगा आप देख सकते हैं, ये फिट से बढ़ी करवा है, ये देखिए फाल्तु का सब कट हो गया बिल्कुल और हमारा रेजिस्टर बनके बिल्कुल तयार हो चुका है अगर आप हमारे चानल को पहली बर देख रहे हैं, तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए, इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये जाएंगे, उसकी सूचना आपको दोस्तों इस वीडियो में इतना है, मुईट करता हूं कि अपनी वीडियो जूर पसंद आई होगी, तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेर करना ना, आप भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि नहीने बिजनेस आइडियेस पहुँचे सबसे पहले आपके